दोस्तों श्री शिवाय नमस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों देखिए, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं सुबह उठकर ये एक चीज़ जो भी खाएगा उसके घर जमकर आएगा पैसा। दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको पूज्य गुरु जी के द्वारा बताए गए कुछ ऐसे अचूक और रामबाण उपाय आपको बताएंगे जो पूज्य गुरु जी ने बताए हैं। दोस्तों पूज्य गुरु जी के अनुसार सुबह सुबह जल्दी उठकर एक चीज़ जरूर खा लेना, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। अगर आपके घर में पैसे की बहुत ज़्यादा कमी रहती है, घर में गरीबी छाई रहती है, दरिद्रता छाई रहती है, तो आपको पूज्य गुरु जी के अनुसार बताए गए ये सरल से और काफ़ी शक्तिशाली उपायों को जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए जानते हैं पूज्य गुरु जी से ही इन उपायों के बारे में। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप महादेव को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तभ्यम जरूर लिखें, जिससे कि दोस्तों आपकी जो भी मनोकामना है उसे महादेव जल्दी से जल्दी पूरा कर दें।
व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी दिक्कतें आ जाती हैं जिसकी वजह से अच्छे काम में बाधा आ जाती है। लिहाजा इन समस्याओं को सुलझाने के लिए व्यक्ति कई तरीके अपनाने लगता है। मित्रों, इन उपायों को अपनाने के बाद कईयों की दिक्कतें सुलझ जाती हैं तो कुछ लोगों की दिक्कतें जस की तस बनी रहती हैं। ऐसे में अगर आपकी जिंदगी में समस्याएं बनी रहती हैं तो हम आपके लिए एक ऐसा उपाय लेकर आए हैं जो आपकी सभी समस्याओं को एक झटके में खत्म कर देगा। आइए जानते हैं आखिर क्या है ये उपाय। रोजाना घर में रोटी बनने पर सबसे पहली रोटी गाय के लिए निकालकर अलग कर लें। इस रोटी को नियमपूर्वक गाय को खिलाएं। ऐसा करने पर मां लक्ष्मी का भरपूर आशीर्वाद मिलता है और घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। अगर किसी व्यक्ति पर शनि की ढैया या साढ़े साती चल रही हो तो उसे अमावस्या या किसी भी शनिवार को बासी रोटी का उपाय करना चाहिए। उसे शनिवार के दिन दो बासी रोटी और खीर गाय को खिलानी चाहिए। कहा जाता है कि इस उपाय से शनि देव का प्रकोप कम हो जाता है। मित्रों, इस उपाय को अपनाने के लिए आपको रोटी की जरूरत होगी। जी हाँ, रोटी का ये उपाय आपकी जिंदगी से सारी समस्याएं दूर कर सकता है। तो आइए जानते हैं आखिर रोटी से इस उपाय को कैसे करना है।
अगर सुबह आप रोटी बनाते हैं तो एक रोटी ज्यादा बना लें और इस रोटी को चार बराबर भागों में बांट लें। चार टुकड़े करने के बाद हर टुकड़े में एक मीठा रख लें। पहले टुकड़े को गाय को खिलाएं और प्रार्थना करें कि आपकी मनोकामनाएं पूरी हों। मित्रों, इसके बाद रोटी के दूसरे टुकड़े को किसी कुत्ते को खिला दें। कुत्ते को खिलाने के बाद मन ही मन बोलें, यमराज का अनुसरण करने वाले श्याम और शबल को मैं यह अन्न का भाग देता हूँ, वो इस भोजन को ग्रहण करें। रोटी के तीसरे हिस्से को कौओं को खिला दें और मन में प्रार्थना करें कि पश्चिम, उत्तर, दक्षिण और पूर्व दिशा में रहने वाले कौए मेरे दिए हुए इस भोजन को ग्रहण करें। मित्रों, इसके बाद रोटी के अंतिम भाग को भूत प्रेत के नाम पर किसी चौराहे पर रख दें और घर वापस आ जाएं। रोटी के इस उपाय को अगर लगातार अपनाएंगे तो आपकी सभी समस्याएं खत्म होंगी। यही नहीं, आपको कभी भी दुर्भाग्य का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। मित्रों, अगर आपके जीवन में शांति न हो और बने बनाए काम बिगड़ जाते हों तो रात की अंतिम रोटी का उपाय आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। इसके लिए आप रात को एक एक्स्ट्रा रोटी बना लें और इसमें सरसों का तेल लगाकर काले कुत्ते को खिला दें। ऐसा करने से ग्रह दोष दूर होते हैं और आपके जीवन की सभी समस्याएं भी खत्म होगी। मित्रों, अतिथि को देवता का रूप माना गया है। ऐसे में अगर आपके घर में कोई मेहमान आए तो उन्हें कभी अपमानित न करें, यथासंभव पूरे सम्मान के साथ भोजन कराने का प्रयास करें। इसके अलावा अगर आप भोजन कर रहे हों और कोई अतिथि पहुंच जाए तो उन्हें खाना जरूर खिलाएं। ऐसा करने से घर की दरिद्रता दूर होती है और सुख शांति का वास होता है। मित्रों, लाख कोशिशों के बावजूद अगर आप सफल नहीं हो पा रहे हैं तो आपके लिए रोटी का ये उपाय कारगर साबित हो सकता है। इसके लिए आप रोटी और चीनी को मिला लें और चींटियों को खाने के लिए उनके बिल के आसपास डाल दें। इस उपाय से आपकी सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। मित्रों, कई बार सिर्फ घर के कलह को दूर करने के लिए ही नहीं बल्कि आपसी रिश्ते को मजबूत करने के लिए भी रोटी का उपाय सही माना जाता है। सबसे पहले शनिवार के दिन इस चीज का ख्याल रखें। इस दिन जो पहली रोटी बनाए इस पर अपनी सास का नाम काली स्याही से लिख लें। इसके बाद इसे काले कुत्ते को खिलाएं। इससे सास और बहू का रिश्ते अच्छे हो जाते हैं।
मित्रों, कई बार बच्चों को नजर लग जाती है और ऐसे में वह खाना कम कर देते हैं। अगर आपके घर में ऐसा बच्चा हो जो खाना कम खाता हो तो ऐसा हो सकता है कि उसके ऊपर किसी नजर का साया हो। ऐसे में एक रोटी लें और सपर गुड़ रखकर ऊपर से 11 या 21 बार वार लें। इसके बाद यह रोटी किसी कुत्ते को खिला दें तो असर खत्म हो जाएगा और बच्चा अच्छे से खाने लगेगा। हिंदू धर्म में गाय में 36 करोड़ देवता का वास माना जाता है। यही कारण है कि घर की पहली रोटी हमेशा गाय काव के लिए बनाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि जिस जगह पर गाय रहती है वहां घर के सारे वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। इसलिए गाय की पहली रोटी गाय के लिए निकालने से घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। अगर आपकी कुंडली से जुड़ा कोई भी दोष है जो आपके दुर्भाग्य का कारण बनता है तो ऐसे में आपको रोटी से जुड़ा ये उपाय जरूर करना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में भी कोई दोष है उसे दूर करने करने के लिए धन संपत्ति को पाने के लिए आटे में चीनी मिलाकर रोटी बनाएं। इसके बाद इसे चींटियों को खिलाएं। आपको याद रखना है कि ये उपाय आपको अमावस के दिन करना है। ऐसा करने से आपके कुंडली के दोष दूर होते हैं, साथ ही आपको बहुत जल्द शुभ फल की प्राप्ति हो सकती है। अगर आपकी कुंडली में गुरु कमजोर है तो इस कंडीशन में आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। दरअसल गुरु का रंग पीला होता है। ऐसे में आप आटे को गूंथ लें, फिर इसमें थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल और गुड़ मिलाकर गाय को खिलाएं। ये उपाय आपकी कुंडली के गुरु दोष को दूर कर सकता है। साथ ही इस उपाय से आप पर देवगुरु बृहस्पति की कृपा भी बरस सकती है। गाय की पहली रोटी के चार टुकड़े करें, फिर इसमें से एक टुकड़े पर खीर या गुड़ रखकर गाय को खिलाएं। ऐसा करने से आपकी कुंडली के पितृ दोष भी दूर होते हैं। इसी रोटी को कुत्ते को खिलाएं तो शत्रु भय दूर होता है। कौवे को खिलाने से पितृदोष दूर होते हैं। साथ ही यदि यही रोटी किसी भूखे को खिलाई जाए तो पैसों की किल्लत दूर होती है। कई बार ऐसा होता है कि लोगों के पास पैसा तो बहुत होता है, लेकिन उसका सुख वो नहीं ले पाते। इस कंडीशन में आपको रोजाना रोटी के टुकड़े करके खिलाने चाहिए।
तो दोस्तों, अगर आपको पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए उपाय अच्छे लगे हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव जरूर लिखें। साथ ही चैनल को जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हर रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता रहे।